Hello everyone and a warm welcome to Achievers YouTube channel.
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का अचीवर्स यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ कि शानदार तरीके से आप अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपने सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छी तरीके से रख रहे हो। दोस्तों, जैसा कि आप लोग को थंबनेल देखकर एहसास हो ही गया होगा कि आज मैं किस चैप्टर के बारे में बात करने वाला हूँ। मैं बता दूंगा आपको कि आज Geography का भारत का द्वीप और भारत का समुद्री सीमा के बारे में मैं आप लोगों के बीच में डिस्कस करने वाला हूँ। एक्चुअली इसमें होंगे क्या, इसमें एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे और एमसीक्यू क्वेश्चन सिर्फ नहीं होंगे, एमसीक्यू क्वेश्चन के थ्रू आपको सारी जानकारी दे दी जाएंगी। सारी जानकारी मतलब आपको मैप के थ्रू पढ़ाया जाएगा, कोई भी चीज़ कहाँ पे है, वो कहाँ पे लाई कर रहा है, कहाँ पे नहीं है, वो सारी चीज़ों को आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से डिस्क्राइब किया जाएगा। तो वो आपको ये चैप्टर है, ठीक है, और ये इसमें आप बोलते हैं ना एक पंथ दो काज, ठीक है, काम मैं एक कर रहा हूँ लेकिन आपका ओवरऑल सारे काम हो, सा, सारे काम हो रहे हैं, ठीक है। जैसे आपका चैप्टर भी, चैप्टर भी पढ़ पा रहे हो आप आराम से इस मतलब क्वेश्चन के थ्रू, और क्वेश्चन भी कर रहे हो, जिस तरीके से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है सेम सभी क्वेश्चन को मैं यहाँ पे लाया हूँ, ठीक है। तो I hope आप लोगों ने Geography का पहला लेक्चर देखा होगा। जो लोग नहीं देखे हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट है प्लीज़ जाएँ और देखें, क्योंकि वहाँ पे जो बताया गया है चीज़ें वो काफ़ी ही अच्छी तरीके से बताया गया और काफ़ी लो, लोगों ने अच्छी तरीके से देखा और उन्हें रियलाइज हुआ कि और उन लोगों की तरह काफ़ी ये किया गया, अप्रिशिएट किया गया कि सर बहुत अच्छे तरीके से बताए। तो I hope आप लोग इस वीडियो को भी उसी तरीके से देखोगे और लास्ट तक देखोगे, क्योंकि इसमें जो मेहनत किया गया है, हर एक क्वेश्चंस के बाद मैप दिया गया है, वो बिल्कुल एक अलग लेवल का है, ठीक है। तो बस आप लोग लास्ट देखिए, उसके बाद मैं आपको ये अप्रूव मतलब आपको ये मैं श्योर करता हूँ कि आपको सारी चीज़ें हमेशा के लिए याद हो जाएंगी, यहीं पे याद हो जाएंगी, कहीं भी आपको जाने की जरूरत नहीं है। और अगर जो आप नोट डाउन कर लो चीज़ों को तो फिर तो कभी भूलेंगे ही नहीं आप, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। उससे पहले जो लोग हमारे चैनल पर न्यू जुड़े हैं, जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरा रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे एवं रेगुलर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन दबाकर ऑल पे टैप कर दो। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है कि अराकान योमा, अराकान योमा कहाँ पर स्थित है? अराकान योमा एक्चुअली एक पर्वत है, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये जो है वो म्यांमार में स्थित है अराकान योमा। तो ये देखिए अरा, अराकान योमा है कहाँ पे, ये सारी चीज़ों आप एक बार देख लीजिए। तो देखिए ये जो है ना, ये जो है, ये जो आपका दिख रहा है यही है आपका अराकान योमा। अराकान योमा क्या है? वो आपका एक पर्वत है और कहाँ ये है? म्यांमार में है, ये म्यांमार में अराकान योमा है। तो जो अराकान योमा जो है वो एक्चुअली हिमालय का ही पार्ट है, ठीक है। ये जो है आपका इस तरीके से इधर ऐसे इस तरीके से इधर हिमालय है, ठीक है, आपको पता ही होगा हिमालय इधर है और इधर ऐसे ऐसे मुड़ते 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 इधर इधर गया, तो ये हिमालय का ही पार्ट है और हिमालय का पार्ट ही इधर जाके आपका अराकान योमा, म्यांमार में अराकान योमा बन गया है, ठीक है। और हिमालय ही इधर आपका आ, मतलब आपका आ, समुद्र में मतलब आपका विसर्जित हो गया या अंदर उसमें चला गया, तभी ये आपका आइसलैंड बहुत सारे हैं, जैसे अंडमान निकोबार वगैरह हो गया, आपका ग्रेट निकोबार हो गया, या फिर आपका लिटिल अंडमान हो गया। तो ये सब जो है सब हिमालय का ये पार्ट है, ठीक है। हिमालय का ये पार्ट आपका बे ऑफ बंगाल वगैरह में चला गया है, तब ये आपका इधर आ गया, ठीक है। और जो अराकान योमा भी जो है वो भी आपका हिमालय का ही पार्ट है। तो अराकान योमा जो है वो पर्वत कहाँ का है? म्यांमार का पर्वत है। कहाँ का पर्वत है? म्यांमार का पर्वत है। तो ये प्रश्न था, तो आप लोग को दिख गया होगा ना, ये म्यांमार है, ठीक है, ये म्यांमार है, आपको दिख गया होगा। और यहीं पे आपका अराकान योमा पर्वत है, ठीक है। यहाँ पे आपका रखाइन स्टेट है और ये हमेशा आपके विवादित मुद्दे में बने रहते हैं, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं कि कोको आइलैंड किसके अधिकार क्षेत्र में आता है? कोको आइलैंड, कोको आइलैंड आप लोग नाम सुने होंगे। कोको आइलैंड जो है वो किसके अधिकार क्षेत्र में आते हैं? तो देखिए यहाँ पे आपका कोको चैनल दिख रहा है, तो यहीं पे आपका कोको आइलैंड है, ठीक है। ये तो है आपका अंडमान निकोबार के ऊपर इधर है, लेकिन ये जो है वो म्यांमार के क्षेत्र में है। कहाँ है? म्यांमार के क्षेत्र में है, ठीक है। ये आप लोग को यहाँ दिख रहा होगा कोको चैनल, तो कोको चैनल जो है वो आपके म्यांमार के क्षेत्र में है, ठीक है। तो ये प्रश्न था। फिर अब अगला क्वेश्चन देखिए, अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर कहाँ स्थित है? जो अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर है वो जैसे अंडमान निकोबार में तो बहुत ये है आपका, सबसे पहले हो गया आपका उत्तरी अंडमान हो गया, फिर मध्य अंडमान हो गया, फिर दक्षिण अंडमान हो गया, फिर लिटिल अंडमान हो गया, फिर उसके बाद आपका टेन डिग्री चैनल हो गया, उसके बाद नीचे में आ गया कार निकोबार, फिर ग्रेट निकोबार। फिर से मैं बता दूंगा आपका सबसे ऊपर हो गया आपका उत्तरी अंडमान, उसके बाद हो जाता है आपका मध्य अंडमान, उसके बाद होता है आपका दक्षिण अंडमान, उसके बाद है लिटिल अंडमान। तो ये उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिण अंडमान और लिटिल अंडमान ये हो गया। और उसके बीच में यहाँ टेन डिग्री चैनल हो गया, और टेन डिग्री चैनल के बाद आपका हो जाता है कार निकोबार, कार निकोबार होता है। और उसके बाद क्या होता है आपका ग्रेट निकोबार, ग्रेट निकोबार। चलिए आपको मैं आपको एक मैप में दिखाता हूँ, देखिए आप लोग को दिख दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका हो गया, ये नॉर्थ अंडमान हो गया, मिडिल अंडमान हो गया, साउथ अंडमान हो गया, उसके बाद आपका लिटिल अंडमान हो गया, और कार निकोबार हो गया। और इसके बाद नीचे जाइएगा तो आपका ये इधर आपका ये ग्रेट निकोबार हो जाएगा। यहाँ पे आपको ग्रेट निकोबार दिख रहा होगा, ठीक है। मैं एक चीज़ आपको अच्छा से दिखाता हूँ, ये ग्रेट निकोबार है ना, मैं थोड़ा सा इसको आपको अच्छे तरीके से दिखाता हूँ। ये ग्रेट निकोबार है, तो ग्रेट निकोबार हो गया, कार निकोबार हो गया, यहाँ बीच में टेन डिग्री चैनल है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका लिटिल अंडमान हो गया, उसके बाद यहाँ साउथ अंडमान हो गया, यहाँ पे मिडिल अंडमान हो गया, और देखिए पोर्ट ब्लेयर। तो पोर्ट ब्लेयर कहाँ है? पोर्ट ब्लेयर कहाँ है पता चला आपको? पोर्ट ब्लेयर जो है वो साउथ अंडमान में है। कहाँ है? पोर्ट ब्लेयर जो है वो साउथ अंडमान का पार्ट है, ठीक है। और ऊपर आपका हो गया नॉर्थ अंडमान, ठीक है। तो जो जो अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर है वो दक्षिण अंडमान, साउथ अंडमान का पार्ट है। तो I hope आप लोग समझ रहे हैं। तो समझ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है क्वेश्चंस बनाने में भी और क्वेश्चन को आपके पूरा पीडीएफ को तैयार करने में, क्योंकि ये जो आपको हर हर क्वेश्चन के बाद मैप दिया जा रहा है उसको खोजने के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगा, बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगा। आप लोग बस समझिए। तो बिल्कुल लाइक करना भूलिएगा नहीं और लोगों में शेयर करना भी मत भूलिएगा, ठीक है। अगला था नारकोंडम आइलैंड कहाँ स्थित है? नारकोंडम आइलैंड कहाँ स्थित है? तो ये उत्तरी अंडमान में। चलिए मैं आपको मैप दिखा, दिखाता हूँ, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको नारकोंडम आइलैंड हो गया। अब देखिए नारकोंडम आइलैंड कहाँ है, तो यहाँ पे आपका कहाँ है, क्या है, ये नॉर्थ अंडमान है, तो ये कहाँ होगा आपका नॉर्थ अंडमान में होगा। नारकोंडम आइलैंड कहाँ होगा आपका नॉर्थ आइलैंड में होगा। नारकोंडम आइलैंड और आपका एक, एक बैरन आइलैंड, नारकोंडम आइलैंड और एक बैरन आइलैंड। तो जो नारकोंडम मतलब आपका आइलैंड है वो सुसुप्त ज्वालामुखी है, ये जो है वो सुसुप्त है, मतलब ये मतलब ऑकर नहीं होती है, हमेशा ये एक्टिव नहीं होते, सुसुप्त ज्वालामुखी है। और जो बैरन आइलैंड है वो आपका क्या, देखिए यहाँ पे ये है बैरन आइलैंड, ये जो है वो एक्टिव वोल्केनो है, ये जो है वो आपका एक्टिव वोल्केनो है जो कि आपके मिडिल अंडमान में। तो देखिए नीचे क्वेश्चन भी होगा आपका, ये तो नारकोंडम आइलैंड था, कहाँ था, उत्तरी अंडमान में है, और बैरन आइलैंड कहाँ है, तो ये मिडिल अंडमान में है। और ये जो है बैरन आइलैंड जो है, बैरन जो है वो एक्टिव वोल्केनो है। तो क्वेश्चन पूछेगा कि आपका जो बैरन आइलैंड है वो कौन से, मतलब आपका अंडमान निकोबार में ऐसा कौन सा द्वीप है जो एक एक्टिव वोल्केनो है, तो बैरन आइलैंड जो है वो आपका एक्टिव वोल्केनो है। दो एक्चुअली है वहाँ पे दो ही, दो ही आइलैंड जो है वो आपका ज्वालामुखी से पीड़ित है। आपका एक हो गया नारकोंडम, एक हो गया बैरन। नारकोंडम जो है वो सुसुप्त ज्वालामुखी है और बैरन जो है वो आपका एक्टिव ज्वालामुखी है। तो ये दो प्रश्न आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो मैं सारे प्रश्न कर रहा हूँ, सारा प्रश्न मतलब आपका लिए, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बस आप लोग ध्यान से सुनिएगा और चीज़ों को नोट डाउन करते रहिएगा, हमेशा के लिए चीज़ें याद हो जाएगी, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। अब चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि टेन डिग्री चैनल किसको विभाजित करता है, टेन डिग्री चैनल किस किस को विभाजित करता है। तो टेन डिग्री चैनल आपको दिख रहा होगा, मैं दिखाता हूँ फिर से अच्छा तरीके से। ये टेन डिग्री चैनल है और ये मैं आपको पहला लेक्चर में बता चुका हूँ। टेन डिग्री चैनल जो है वो लिटिल अंडमान और कार निकोबार को दो भागों में बांटता है या दो भागों में अलग करता है, लिटिल अंडमान और कार निकोबार। ऐसे आप कह लो तो अंडमान और निकोबार, ये जो है अंडमान आइलैंड है और ये निकोबार आइलैंड है। तो डिपेंड करता है आपके ऑप्शन पे। अगर जो ऑप्शन में रह गया कि मतलब आपका टेन डिग्री चैनल निम्नलिखित में से किसको अलग करता है, तो ऑप्शन में रह गया अंडमान आइलैंड और निकोबार आइलैंड, तो आंसर हो जाएगा आपका अंडमान आइलैंड और निकोबार आइलैंड। लेकिन ऑप्शन अगर और अंदर घुसा तो रह गया लिटिल अंडमान और कार निकोबार, तो बस आप लोग देखना कि लिटिल अंडमान और कार निकोबार मारना, ठीक है। तो टेन डिग्री चैनल जो है वो लिटिल अंडमान और कार निकोबार को विभक्त करता है या जोड़ता है या अलग करता है, ठीक है। तो ये प्रश्न था। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कि भारत की दक्षिणतम बिंदु, सॉरी माफ कीजिएगा, भारत की दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? जो भारत की सबसे दक्षिणतम बिंदु है, ये भूभाग का बात नहीं कर रहा है, भूभागीय क्षेत्र में आपका कन्याकुमारी हो गया, भूभागीय क्षेत्र में आपका कन्याकुमारी हो गया, लेकिन आपका पूरा ओवरऑल सब, सब चीज़ों आइलैंड मिलाकर तो वो आपका इंदिरा पॉइंट हो जाता है। ऊपर में होता है इंदिरा कॉल और नीचे होता है इंदिरा पॉइंट, और इंदिरा पॉइंट को ही पिग्मेलियन पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। आप चीज़ों को याद कर लीजिएगा कि आपका इंदिरा पॉइंट को भी पिग्मेलियन पॉइंट बोलते हैं। तो जो इंदिरा पॉइंट है वो भारत के दक्षिणतम बिंदु है, ठीक, कौन है आपका इंदिरा पॉइंट जो है वो भारत की दक्षिणतम बिंदु है, ठीक है। और ये इंदिरा पॉइंट कहाँ है आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखिए अंडमान और निकोबार, निकोबार में आपका ग्रेट निकोबार, निकोबार में आपका ग्रेट निकोबार सबसे निचली छोर में आपका इंदिरा पॉइंट है, ठीक है। तो वो है आपका जो भारत के दक्षिणतम बिंदु है वो इंदिरा पॉइंट है। तो ये प्रश्न था। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला प्रश्न है, भारत का सबसे छोटा द्वीप कौन है? भारत का सबसे छोटा द्वीप कौन है? तो लक्षद्वीप जो है वो भारत का सबसे छोटा द्वीप है, ठीक है। अब लक्षद्वीप कहाँ है वो आप देख लीजिए। तो ये जो है वो आपका पूरा इस साइड में, इस साइड में आपका यहाँ पे आपको केरल दिख रहा है ना, तो केरल के साइड में लक्षद्वीप है, ठीक है। तो लक्षद्वीप में देखिए इतने सारे आइलैंड है, ठीक है। बितरा हो गया, चेलट हो गया, किल, किल, किल्टन हो गया, आपका एद्रोत, इसके बारे में आपके बात करूंगा, जस्ट नीचे बात करूंगा। तो ये जो है लक्षद्वीप जो है वो भारत का सबसे छोटा द्वीप है। कौन सा है? लक्षद्वीप जो है भारत का सबसे छोटा द्वीप है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप का नाम बताएं। तो एद्रोत द्वीप, जो एड्रोत द्वीप है वो लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है, ठीक है। ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये यहाँ पे आपका एड्रोट द्वीप है। एड्रोट द्वीप जो है वो लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है। यहाँ पे देखिए मिनिकाय हो गया, ठीक है, सुहीली हो गया, कल्पनीनी हो गया। तो इसमें जो एड्रोत है सारा इंपॉर्टेंट नहीं है, आपका मिनिकोय को याद कर लीजिएगा, एद्रोत। तो एद्रोत जो है वो लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है। सबसे बड़ा द्वीप कौन है? एड्रोत जो है वो लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है। तो बिल्कुल याद कर लीजिएगा। फिर क्या कि भारत की कौन सी द्वीप का निर्माण प्रबाल भित्ति से हुआ है? भारत की कौन सी द्वीप का निर्माण प्रबाल भित्ति से हुआ है? तो लक्षद्वीप जो है ना उसका निर्माण प्रबाल भित्ति से हुआ है, ठीक है। प्रबाल भित्ति से निर्माण हुआ है आपका लक्षद्वीप को। प्रबाल भित्ति क्या होता है? पहले प्रबाल भित्ति बनता है, उसके ऊपर बनता है, उसके ऊपर बनता है, उसके ऊपर बनता है, तो बाहर बाद में बनते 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 ये मृत होता है, तो उसी से आपका एक बड़ा सा चट्टान का रूप में ले लेता है, ठीक है। तो जो लक्षद्वीप बना है, जो लक्षद्वीप आइलैंड बना है, वो प्रबाल भित्ति से बना है, ठीक है। तो ये प्रश्न था, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि हुगली नदी के मुहाने से बनने वाले द्वीप का नाम क्या है? हुगली नदी के मुहाने से बनने वाले द्वीप का नाम क्या है? तो गंगा सागर और न्यूमोर द्वीप। यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पे आपका न्यूमोर द्वीप है और यहीं पे आपका गंगा सागर, ये वेस्ट बंगाल का पार्ट है, ठीक है। तो आपके हुगली नदी के मुहाने से आपका दो द्वीप बनता है जिसका नाम है गंगा सागर और न्यूमोर द्वीप। हुगली नदी कहाँ बहता है? आपका वेस्ट बंगाल में, कोलकाता में बहता है। तो वहीं पे गंगा सागर और न्यूमोर द्वीप, न्यूमोर द्वीप जो है वो हुगली नदी के मुहाने से बनी हुई द्वीप है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया? ए और बी दोनों, ए और बी दोनों, गंगा सागर और न्यूमोर द्वीप जो है वो हुगली नदी के मुहाने से बनने वाली द्वीप है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ देख लीजिए न्यूमोर द्वीप, यहाँ पे आपका न्यूमोर द्वीप एग्जिस्ट करता है, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं कि व्हीलर द्वीप किस नदी के मुहाने पे है? व्हीलर द्वीप जो है वो किस नदी के मुहाने पे है? ये व्हीलर द्वीप जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों इंपॉर्टेंट होता है? क्योंकि यहाँ से आपका मिसाइल का प्रक्षेपण होता है, आपका पीएसएलवी हो गया, जीएसएलवी हो गया, होता है ना। तो व्हीलर द्वीप जो है वो जो है वो ब्राह्मणी नदी, उड़ीसा के, उड़ीसा के तट पे आपका ब्राह्मणी नदी है और ब्राह्मणी नदी से इसका आपका व्हीलर द्वीप का निर्माण होता है, ठीक है। ब्राह्मणी नदी के मुहाने पर यह व्हीलर द्वीप है और वहां से क्या होता है, मिसाइल का प्रक्षेपण होता है। चलिए मैं आपको व्हीलर द्वीप को दिखाता हूँ। यहाँ पे व्हीलर द्वीप का मैप नहीं है, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे आपका व्हीलर द्वीप है और ये ब्राह्मणी नदी के मुहाने से आपका व्हीलर द्वीप का निर्माण होता है और ये जो है वो मिसाइल का प्रक्षेपण यहाँ से होता है। व्हीलर द्वीप से मिसाइल का प्रक्षेपण होता है और ये कहाँ है? ओडिशा में है। तो ब्राह्मणी नदी के मुहाने से व्हीलर द्वीप का निर्माण होता है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि इसरो के लॉन्चिंग पैड कहाँ स्थित है? इसरो के लॉन्चिंग पैड कहाँ स्थित है? तो आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में, आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, मैप में दिखाता हूँ। आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा, देखिए ये जो है श्रीहरिकोटा द्वीप है। यहाँ से क्या होता है, इसरो का, यहाँ पे इसरो का लॉन्चिंग पैड है। ये जो है यहाँ से उपग्रह लॉन्च होता है, उपग्रह को लॉन्च, वहाँ था आपका मिसाइल लॉन्च करना, व्हीलर द्वीप से मिसाइल लॉन्च होता है और यहाँ से क्या होता है, उपग्रह लॉन्च होता है। यही दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। ये जो है वो आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र इसका नाम है, सतीश धवन अंतरिक्ष यान नाम है इसका। और जो ये है आपका श्रीहरिकोटा द्वीप है और ये जो है आपका कहाँ है, आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में आपका ये इसरो के लॉन्चिंग पैड है। कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। इसका नाम क्या है आपका? श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, ठीक है। और ये जो है उपग्रह को लॉन्च करता है, किसको लॉन्च करता है? उपग्रह को लॉन्च करता है, ठीक है। वो मिसाइल को करता है, ये उपग्रह करता है। ये प्रश्न था। फिर था पंबन द्वीप कहाँ स्थित है? तो पंबन द्वीप जो है वो तमिलनाडु में स्थित है। कहाँ है? तमिलनाडु में स्थित है। चलिए आपको मैप में दिखाता हूँ पंबन द्वीप का। ये जो है तमिलनाडु में है और यहाँ पे आपको पंबन द्वीप दिख गया होगा, ठीक है। ये जो है आपको पंबन द्वीप है। तो ये, ये पार्ट जो है वो तमिलनाडु का है। तो बिल्कुल आप लोग याद कर लीजिए, ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि पंबन द्वीप कहाँ स्थित है। पंबन द्वीप कहाँ है? तमिलनाडु में आपका ये पंबन द्वीप स्थित है। तो ये प्रश्न था। फिर अब अगला क्वेश्चन देखिए, मैं जितना सारा प्रश्न करा रहा हूँ आपको बिल्कुल मैं मैप से दिखा रहा हूँ और चीज़ें बिल्कुल आपको याद हो जाए इसलिए मैं मैप दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोग देख लीजिएगा और मैं आपको Telegram पे पीडीएफ भी भेज दूंगा ताकि हमेशा आपके पास रहे और जब भी आपको रिवीजन करना हो तो आप एक बार देख जाओ, आप हमको आप, आपको मतलब हमेशा के लिए ये चीज़ें याद हो जाए, ठीक है। फिर तो आलिया बेट द्वीप कहाँ है? आलिया बेट और खालिया द्वीप, खालिया बेट दो द्वीप है, ठीक है, जो कि नर्मदा नदी के मुहाने पर कहाँ है? नर्मदा नदी के मुहाने पर। चलिए दिखाते हैं मैं मैप में आलिया बेट कहाँ है। तो ये आलिया बेट, आलिया बेट, आलिया भट्ट नहीं है, ये आलिया बेट है। आलिया बेट और खालिया बेट, आलिया बेट और खालिया बेट, ये जो है वो नर्मदा नदी के मुहाने पे है। ये जो द्वीप बनता है वो नर्मदा नदी के मुहाने से बनता है, नर्मदा नदी के पानी से बनता है, जो कि आलिया द्वीप और खालिया, आलिया, आलिया बेट और खालिया बेट है। तो ये कहाँ है? नर्मदा नदी के मुहाने पे है, ठीक है। फिर था एलिफेंटा आइलैंड कहाँ स्थित है? एलिफेंटा आइलैंड कहाँ है? तो ये मुंबई महाराष्ट्र में आपका एलिफेंटा आइलैंड स्थित है। चलिए मैं मैप में दिखाता हूँ एलिफेंटा आइलैंड। तो ये दो है, जो है आपका एलिफेंटा आइलैंड है। क्या है? एलिफेंटा आइलैंड, जो कि मुंबई में स्थित है। कहाँ है? मुंबई में स्थित है, ठीक है। अब देख मुंबई कौन से द्वीप पर स्थित है? मुंबई जो है वो कौन से द्वीप पर स्थित है? ये प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है। तो मुंबई जो है वो सॉलसेट द्वीप पर स्थित है। कौन से द्वीप पर स्थित है? सॉलसेट द्वीप पर स्थित है। चलिए मैं मुंबई को दिखाता हूँ, मतलब सॉलसेट द्वीप को दिखाता हूँ। तो ये जो है वो सॉलसेट द्वीप है, ठीक है, सॉलसेट द्वीप, इसी पे जो है वो आपका मुंबई, मुंबई जो है वो स्थित है। कहाँ है? सॉलसेट द्वीप पर मुंबई जो है वो स्थित है, ठीक है। ये क्वेश्चन था।
अगला प्रश्न है, अंडमान निकोबार द्वीप को अन्य किस नाम से जाना जाता है? अंडमान निकोबार द्वीप को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो मरकत द्वीप। अंडमान निकोबार को मरकत द्वीप से भी जाना जाता है। कौन सा द्वीप है? मरकत द्वीप। तो अंडमान निकोबार का एक अन्य नाम है मरकत द्वीप। तो बिल्कुल आपको याद कर लीजिएगा, ये प्रश्न पूछे जाते हैं। फिर भारत में कुल कितने आइलैंड है? भारत में कुल कितने आइलैंड है? तो भारत में कुल 1208 आइलैंड है। भारत में कुल 1208 आइलैंड है, लेकिन भारत में दो प्रमुख द्वीप समूह है, जिसमें अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप हो गया है। कितना हो गया? दो जो है अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप, लेकिन आपका पूरा द्वीप जो है वो 1208 द्वीप है, ठीक है। फिर प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है वो भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है। अंडमान निकोबार जो है वो भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में कुल कितने द्वीप हैं? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कुल कितने द्वीप हैं? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कुल 572 द्वीप है, लेकिन 572 तो है, लेकिन इनमें मात्र चौंतीस जो है, चौंतीस जो है वो मानव द्वारा स्थायी निवास के लिए प्रयुक्त किया जाता है, यानी इस पे चौंतीस द्वीप जो है उस पर मानव रहते हैं, ठीक है। चौंतीस द्वीप जो है वो मानव द्वारा स्थायी निवास के लिए प्रयुक्त किया जाता है, ठीक है। लेकिन सब मिला के पाँच सौ बहत्तर द्वीप समूह है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, पाँच सौ बहत्तर द्वीप समूह नहीं, पाँच सौ बहत्तर द्वीप है। द्वीप समूह में क्या हुआ कि द्वीपों का समूह, बहुत सारे द्वीप को मिलने से द्वीप का समूह बनता है, ठीक है। तो ये था जो पूरे पाँच सौ बहत्तर द्वीप है, ठीक है, किसमें? अंडमान व निकोबार में। और चौंतीस जो है जहाँ पे मानव लोग एग्जिस्ट करते हैं, मानव लोग रहते हैं, ठीक है। अब था भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? मैं बताया पहले आपको कि दो ज्वालामुखी है वहां पे, एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है या प्रसुप्त या सुसुप्त कह लीजिए, और एक जो है एक्टिव वोल्केनो यानी सक्रिय ज्वालामुखी। तो बैरन द्वीप जो है, बैरन आइलैंड जो है वो सक्रिय ज्वालामुखी है। और ये जो बैरन आइलैंड है मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है आपका बैरन आइलैंड, ये है नारकोंडम। नारकोंडम जो है वो सुसुप्त है, प्रसुप्त है, मतलब ये, ये औकर नहीं होता है, लेकिन जो बैरन आइलैंड है वो एक्टिव है, ये औकर होता है, ठीक है। तो ये जो है सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है, आप लोग को दिख गया होगा। अगला क्वेश्चन है कि अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में सबसे पास स्थित कौन सा देश है? अंडमान व निकोबार द्वीप समूह से सबसे पास स्थित कौन सा देश है? तो ये जो है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया जो है वो सबसे पास द्वीप है। इंडोनेशिया जो है वो सबसे पास आपका ये देश है, ठीक है। अगला प्रश्न है, अंडमान निकोबार द्वीप को अन्य किस नाम से जाना जाता है? अंडमान निकोबार द्वीप को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो मरकत द्वीप। अंडमान निकोबार को मरकत द्वीप से भी जाना जाता है। कौन सा द्वीप है? मरकत द्वीप। तो अंडमान निकोबार का एक अन्य नाम है मरकत द्वीप। तो बिल्कुल आपको याद कर लीजिएगा, ये प्रश्न पूछे जाते हैं। फिर भारत में कुल कितने आइलैंड है? भारत में कुल कितने आइलैंड है? तो भारत में कुल 1208 आइलैंड है। भारत में कुल 1208 आइलैंड है, लेकिन भारत में दो प्रमुख द्वीप समूह है, जिसमें अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप हो गया। कितना हो गया? दो जो है अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप, लेकिन आपका पूरा द्वीप जो है वो 1208 द्वीप है, ठीक है। फिर प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है वो भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है। अंडमान निकोबार जो है वो भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में कुल कितने द्वीप हैं? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कुल कितने द्वीप हैं? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कुल 572 द्वीप है, लेकिन 572 तो है, लेकिन इनमें मात्र चौंतीस जो है, चौंतीस जो है वो मानव द्वारा स्थायी निवास के लिए प्रयुक्त किया जाता है, यानी इस पे चौंतीस द्वीप जो है उस पर मानव रहते हैं, ठीक है। चौंतीस द्वीप जो है वो मानव द्वारा स्थायी निवास के लिए प्रयुक्त किया जाता है, ठीक है। लेकिन सब मिला के 572 द्वीप समूह है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, पाँच सौ बहत्तर द्वीप समूह नहीं, पाँच सौ बहत्तर द्वीप है। द्वीप समूह में क्या हुआ कि द्वीपों का समूह, बहुत सारे द्वीप को मिलने से द्वीप का समूह बनता है, ठीक है। तो ये था जो पूरे 572 द्वीप है, ठीक है, किसमें? अंडमान व निकोबार में। और 34 जो है जहाँ पे मानव लोग एग्जिस्ट करते हैं, मानव लोग रहते हैं, ठीक है। अब था भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? मैं बताया पहले आपको कि दो ज्वालामुखी है वहां पे, एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है या प्रसुप्त या सुसुप्त कह लीजिए, और एक जो है एक्टिव वोल्केनो यानी सक्रिय ज्वालामुखी। तो बैरन द्वीप जो है, बैरन आइलैंड जो है वो सक्रिय ज्वालामुखी है। और ये जो बैरन आइलैंड है मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है आपका बैरन आइलैंड, ये है नारकोंडम। नारकोंडम जो है वो सुसुप्त है, प्रसुप्त है, मतलब ये, ये ऑकर नहीं होता है, लेकिन जो बैरन आइलैंड है वो एक्टिव है, ये ऑकर होता है, ठीक है। तो ये जो है सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है, आप लोग को दिख गया होगा। अगला क्वेश्चन है कि अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में सबसे पास स्थित कौन सा देश है? अंडमान व निकोबार द्वीप समूह से सबसे पास स्थित कौन सा देश है? तो ये जो है इंडोनेशिया, इंडोनेशिया जो है वो सबसे पास द्वीप है, इंडोनेशिया जो है वो सबसे पास आपका ये देश है, ठीक है। अगला प्रश्न है, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह से सबसे पास स्थित देश कौन सा है? अंडमान निकोबार जो द्वीप समूह है उसके सबसे निकट देश कौन सा है? तो इंडोनेशिया, इंडोनेशिया जो है वो सबसे निकट स्थित देश है, ठीक है, जो कि अंडमान व निकोबार द्वीप समूह के पूरब क्षेत्र में स्थित है। कहाँ है? पूरब क्षेत्र में इंडोनेशिया स्थित है, ये प्रश्न है। फिर लक्षद्वीप द्वीप समूह के अंतर्गत कुल कितने द्वीप हैं? लक्षद्वीप द्वीप समूह के अंतर्गत कुल कितने द्वीप हैं? तो उनचालीस द्वीप जो है वो लक्षद्वीप द्वीप समूह के अंतर्गत आते हैं, लेकिन ग्यारह द्वीप बस वैसा है जहां पे मानव लोग रहते हैं, ठीक है।
ग्यारह लोग हैं, ग्यारह द्वीप जो है जहाँ पे मानव का निवास स्थल है, जहाँ पे मानव लोग का आवास स्थल है, ठीक है। तो लक्षद्वीप में कुल उनचालीस द्वीप है, लेकिन ग्यारह पे लोग रहते हैं, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि लक्षद्वीप समूह सबसे पास स्थित राज्य कौन है? लक्षद्वीप द्वीप समूह जो है वहाँ पे सबसे नज़दीक राज्य कौन है? तो मैं पहले बता चुका हूँ आपको, केरल जो है, केरल जो है वो बिल्कुल लक्षद्वीप के निकट है, ठीक है। आपका यहाँ से लगभग 400 किलोमीटर, केरल के तट से लगभग 400 किलोमीटर आप कह लीजिए तो हम बिल्कुल निकट है, लेकिन वो निकट तो है आपको मैप में, लेकिन वहाँ से डिस्टेंस जो बढ़ता है वो 400 किलोमीटर का दूरी पड़ता है, ठीक है, जो कि अरब सागर के, अरब सागर में स्थित है। लक्षद्वीप द्वीप समूह जो है वो अरब सागर में स्थित है और ये जो केरल जो है राज्य वहाँ से नज़दीक है, 400 किलोमीटर का दूरी है लेकिन वहाँ से नज़दीक है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है कि इंदिरा चैनल कौन सी अक्षांश रेखा पर स्थित है? ये प्रश्न मैं आई थिंक पहले लेक्चर में करा चुका हूँ। इंदिरा चैनल जो है वो कौन सी अक्षांश रेखा पर स्थित है? तो six point four degree, sorry six degree, six degree four minute, six degree four minute पे आपका इंदिरा चैनल स्थित है। इंदिरा चैनल या पिग्मेलियन पॉइंट कह लो, वो सिक्स डिग्री चार मिनट पे स्थित है। आपको मैं दिखाता हूँ मैप में, तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे six point sorry six degree चार पाँच मिनट, ठीक है। तो ये जो है वो आपका अक्षांशीय रेखा है, यहीं पे आपका पिग्मेलियन पॉइंट या इंदिरा पॉइंट कह लीजिए, यहीं पे स्थित है। और यहाँ पे आपका आठ डिग्री है जो कि कन्याकुमारी है, eight point eight degree four minute, eight degree four minute, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको स्पष्ट हो गई होगी, तो स्पष्ट हो रही है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूले, ठीक है। इंदिरा चैनल कौन से अक्षांश रेखा पर स्थित है? तो सिक्स डिग्री फोर मिनट, कौन है? Six degree four minute, answer इसका बी हो गया, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पूर्व से पश्चिम विस्तार कितना है? भारत का पूरब से पश्चिम का विस्तार पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूरब से पश्चिम, यहाँ से क्या है, ये जो है वो पूरब से पश्चिम, तो 2933 किलोमीटर कितना है? 2933, यानी 2933, यानी 2933 किलोमीटर आपका पूरब से पश्चिम का विस्तार है। पूरब से पश्चिम कितना विस्तार है? 2933 किलोमीटर। अब देखिए इसका मतलब आपका उत्तर से दक्षिण कितना विस्तार है? तो उत्तर से दक्षिण का विस्तार यानी इधर से आपका ऊपर से इधर गया तो इधर बत्तीस सौ चौदह यानी three thousand two hundred fourteen, three thousand two hundred fourteen kilometre आपका उत्तर से दक्षिण की ओर विस्तार है। इधर से कितना है? उनतीस सौ कितना है? उनतीस सौ कितना है? उनतीस सौ इकतीस, उनतीस सौ इकतीस ना नहीं sorry nine two nine three three, two nine three three मतलब उनतीस सौ तैंतीस, ठीक है। तो ये था आपका उनतीस सौ तैंतीस आपका इस साइड में, उनतीस सौ तैंतीस इस साइड में, और आपका बत्तीस सौ चौदह, बत्तीस सौ चौदह आपका इस साइड में, ठीक है। तो ये जो है बिल्कुल आप ऐसे बना लीजिएगा, ऐसे आपका गोल बना लीजिए सर्कल, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ लिख दीजिए उनतीस सौ चौदह, उनतीस सौ तैंतीस, उनतीस सौ तैंतीस लिख लीजिए, यहाँ आप लिख लीजिए बत्तीस सौ चौदह, ठीक है। तो ऐसे आपको चीज़ें याद हो सकती हैं। बत्तीस सौ चौदह ऊपर नीचे है और उनतीस सौ तैंतीस है आपका पूरा पश्चिम है, ठीक है। ये चीज़ें थी। अब अगला क्वेश्चन है कि केरल राज्य में अवस्थित पश्चिम घाट और अरब सागर के बीच भारतीय प्रायद्वीप के पश्चिम तट के समानांतर कौन सा संकीर्ण तटवर्ती क्षेत्र है? केरल राज्य के अवस्थित पश्चिम घाट और अरब सागर के बीच भारतीय प्रायद्वीप के पश्चिम तट के समानांतर कौन सा संकीर्ण तटवर्ती क्षेत्र स्थित है? तो मालाबार तट। चलिए मैं दिखाता हूँ कि मालाबार तट कहाँ है। तो ये जो है वो मालाबार तट है, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक? आपका कर्नाटका से आपका केरला तक मालाबार तट। यहाँ आपका गुजरात, यहाँ गोवा, गोवा से आप कह लो गोवा से आपका कर्नाटका तक कोंकण तट है। कोंकण तट कहाँ से कहाँ है? महाराष्ट्र, महाराष्ट्र गो, यहाँ पे गोवा है, ठीक है, यहाँ पे गोवा है, ठीक है, गोवा, गोवा से आपका कर्नाटका तक, गोवा से कर्नाटका तक आपका कोंकण तट है, ठीक है। उसका कर, कर्नाटका से स्टार्ट होता है और केरला तक मालाबार तट होता है, ठीक है। और इधर है कोरोमंडल तट, कोरोमंडल तट आपका हो गया तमिलनाडु से आंध्र प्रदेश तक, तमिलनाडु से आंध्र प्रदेश हो गया वो कोरोमंडल तट के अंतर्गत आता है। ये आपका कोंकण तट, मालाबार तट और कोरोमंडल तट के बारे में था, ठीक है। अब देखिए नीचे भी कुछ क्वेश्चन होगा कि महाराष्ट्र में अवस्थित पश्चिम घाट अरब सागर के बीच भारतीय प्रायद्वीप के पश्चिम तट के समानांतर कौन सा संकलन तटवर्ती क्षेत्र है? तो कोंकण तट, कोंकण तट है। और कोंकण तट कहाँ है आपको दिख रहा है? कोंकण तट जो है वो गोवा से आपका कर्नाटका तक है, गोवा से कर्नाटका तक कोंकण तट हो गया, ठीक है। तो आप लोग को बिल्कुल मैं स्पष्ट रूप से दिखा दिया हूँ ये कहाँ से कहाँ तक है। महाराष्ट्र में अवस्थित पश्चिम घाट अरब सागर के बीच भारतीय प्रायद्वीप के पश्चिम तट के समानांतर आपका ये कोंकण तट स्थित है, ठीक है। अब क्वेश्चन, ये सारे प्रश्न तो आपका था आपका ये समुद्री सीमा, सॉरी सॉरी समुद्री सीमा से नहीं, आपका तटीय रेखा से था। किससे था? भारत का द्वीप, आपका लो भारत का द्वीप से क्वेश्चन था। ये सारे प्रश्न जो थे वो भारत के द्वीप से थे। अब आपको देखना है समुद्री सीमा, समुद्री सीमा क्योंकि दोनों चैप्टर जो है वो छोटा है और मेरा इच्छा था कि दोनों को एक ही में इंक्लूड कर दिया जाए ताकि आपको चीज़ें बिल्कुल स्पष्ट रूप से समझ में आ जाए। तो आपको मैं कुछ समय और लूंगा जिसमें भारत के समुद्री सीमा के बारे, बारे में बात करूंगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि प्रादेशिक समुद्री सीमा का विस्तार कितने नॉटिकल माइल तक होता है। तो पहले इसके बारे में हिस्ट्री जानिए कि ये जो नॉटिकल माइल या आपका जो ये सीमा जो बन रहा था ये कैसे बना हुआ बना था, ठीक है। तो अनक्लॉज U N C L O S इसका गठन हुआ था 1982 में, अनक्लॉज इसको बोलते हैं, ठीक है। इसका फुल फॉर्म होता है United Nation Convention on the Law of Sea. क्या होता है? United Nation Convention on the Law of Sea, ठीक है। तो ये जो होता है वो प्रत्येक देश के समुद्री सीमा के बीच, समुद्री सीमा के लिए निर्धारण के लिए ये आपका अनक्लॉज हुआ था। ये अनक्लॉज एक सबमिट टाइप का हुआ था, मीटिंग टाइप का हुआ था जो 1982 में हुआ था, ठीक है। और उससे क्या हुआ था कि प्रत्येक देश के सीमा का निर्धारण करने के लिए एक मापदंड बनाया गया था कि नॉटिकल माइल में, किसमें बनाया गया था? नॉटिकल माइल में ये बनाया गया था। तो ये तो था आपका अनक्लॉज के बारे में। अब क्वेश्चन देखिए कि प्रादेशिक समुद्री सीमा का विस्तार कितने नॉटिकल माइल तक होता है।
नॉटिकल माइल होता क्या है? वन नॉटिकल माइल बराबर होता है one point eight five two kilometre, ठीक है, one point eight five kilo, eight five two kilometre. So कह लीजिए वन पॉइंट नाइन किलोमीटर का लिए एट फाइव है, तो एक नॉटिकल माइल में वन पॉइंट नाइन किलोमीटर होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है कि प्रादेशिक समुद्री सीमा का विस्तार कितने नॉटिकल माइल तक होता है? तो बारह नॉटिकल माइल तक, बारह नॉटिकल माइल तक कोई भी देश का आधार रेखा से पूरा संपूर्ण अधिकार होता है। वही एक जैसे यहाँ पे अब मैं दिखा देता हूँ, सपोज ये जो है वो आधार रेखा है, ये जो है वो आधार रेखा है, तो ये आधार रेखा है, तो उससे 12 नॉटिकल माइल तक, 12 नॉटिकल माइल तक उस देश का संपूर्ण अधिकार होगा, उसमें जो चाहेगा वो करेगा, कोई रोक टोक करने वाला नहीं पैदा हुआ, ठीक है। जो हम, मेरा मन करेगा वहाँ गाय बांधने, गाय बांधेंगे, मेरा मन करेगा वहाँ पे खेलने का खेलेंगे, जो भी कर सकता है, हम वहाँ पे मिसाइल उड़ा देंगे, कुछ भी कर देंगे, मतलब मेरा कंसर्न है, ठीक है, मेरा चीज़ है वो, हम उस पर कुछ करें ना, कोई बोलने वाला मेरा नहीं है, ठीक है। तो 12 नॉटिकल माइल तक जो है वो एक, वो प्रादेशिक समुद्री सीमा होता है, उसको, उसको बोलते हैं टेरिटोरियल सी। क्या होता है? टेरिटोरियल सी होता है, जो कि संपूर्ण अधिकार उस देश का होता है। जो भी, अ, मतलब आपका प्रादेशिक समुद्री सीमा होता है वो 12 नॉटिकल माइल तक होता है, ठीक है। यानी 12 नॉटिकल माइल मतलब one point nine kilometre into twelve कर लीजिए, उतना किलोमीटर तक पूरा भारत का है, उसमें कोई हाथ नहीं लगा सकता, हाथ लगा तो काट देंगे, ये समझ लीजिए, बस इतना समझ लीजिए, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन कि अविच्छिन्न मंडल या संलग्न क्षेत्र, अविच्छिन्न मंडल या संलग्न क्षेत्र का विस्तार कितने नॉटिकल माइल तक होता है? उसको कॉन्टिजियस जोन भी कहते हैं, C O N T I G U O U S, contiguous zone कहते हैं, ठीक है। वो होता है 24 नॉटिकल माइल तक। मैं दिखाता हूं आपको आधार रेखा से, ये आधार रेखा है और यहां से 24 किलोमीटर तक, 24 किलोमीटर, 24 किलोमीटर नहीं, 24 नॉटिकल माइल तक क्या अधिकार रहेगा? साफ सफाई का अधिकार, वहां कुछ गंदगी है तो उसका साफ करने का मेरा अधिकार है, कोई आकर दूसरा साफ नहीं कर सकता है। सीमा शुल्क वसूली करने का, अगर जो कोई देश का जहाज या कुछ भी आपका 24 नॉटिकल माइल तक आ जाए अंदर, तो उससे हम सीमा शुल्क वसूलेंगे कि कहाँ घुस गया अंदर, सीमा शुल्क दो तब तुमको जाना है। तो कोई भी देश अगर देखता है कि हम कहाँ जा रहे हैं, तो अगर 24 नॉटिकल माइल जैसे अंदर किया कि उसको सीमा शुल्क देना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद वित्तीय अधिकार, वित्तीय अधिकार भी उसी देश का होता है। तो अविच्छिन्न मंडल या संलग्न क्षेत्र में आपका 24 नॉटिकल माइल तक साफ सफाई का अधिकार, सीमा शुल्क वसूलने का अधिकार और वित्तीय अधिकार वो उस देश का होता है। किस देश का होता है? जिससे वो 24 नॉटिकल माइल नजदीक होता है। तो अविच्छिन्न मंडल कितना तक होता है? 24 नॉटिकल माइल तक होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन है। अब अगला क्वेश्चन है अनन्य आर्थिक क्षेत्र यानी exclusive economic zone, exclusive economic zone यानी ई ई जेड।
ईईजेड का नाम सुनेगा ना, अनन्य आर्थिक क्षेत्र का विस्तार, यहाँ पे थोड़ा माफ कीजिएगा न्यूटन मीटर लिखा गया है, कितने नॉटिकल माइल तक होता है, कितने नॉटिकल माइल तक होता है, तो ये 200 नॉटिकल माइल तक, 200 नॉटिकल माइल में फिर से आपको ले जाता हूं मैं आपको फोटो में। तो ये जो है वो आपका यहाँ से अधिक आपका आधार क्षेत्र से, आधार क्षेत्र से 200 नॉटिकल माइल तक उस देश का क्या क्या हो सकता है। उसमें क्या होता है कि संसाधनों का दोहन करने का अधिकार, वहां पे जो संसाधन हो सकता है उसको हमको यूज करने का मेरा अधिकार है। नए द्वीपों का निर्माण करने का अधिकार, ठीक है, वैज्ञानिक के द्वारा नए द्वीप का निर्माण कर सकते हैं। अगर इतना पॉपुलेशन बढ़ रहा है तो अब इंसान कहाँ रहेगा, जो हमारा पृथ्वी है वो तो रबड़ है नहीं कि भाई जैसे इंसान बढ़ रहा है वैसे मतलब हमारा पृथ्वी बढ़ जाएगा, तो क्या करेंगे हम लोग, आइलैंड पर रहना स्टार्ट करेंगे। तो 200 नॉटिकल माइल तक, मतलब आधार क्षेत्र से 200 नॉटिकल माइल तक हम आइलैंड का निर्माण कर सकते हैं वैज्ञानिक विधि से, वहां पे रह सकते हैं, वहां पे कोई गुंडा मतलब कुछ करने वाला नहीं है, कोई बोलने वाला नहीं है, ठीक है। तो 200 नॉटिकल माइल तक वो संपूर्ण अधिकार आपका उस राष्ट्र का होता है, उस कंट्री का होता है। ये आपका आधार क्षेत्र है, तो वहां से दो सौ नॉटिकल माइल तक उस देश का अधिकार होगा। सबसे पहले संसाधनों का दोहन करने का अधिकार मेरा रहेगा, उसके बाद नए द्वीप, कोई भी संसाधन आपका पेट्रोलियम निकल रहा है, कुछ भी निकल रहा है, तो बिल्कुल उसका यूज करने का मेरा अधिकार रहेगा, दूसरा के यहाँ पे नहीं यूज करेगा। या फिर आपको मछली पालना है, कुछ भी करना है, तो वो वो मेरा अधिकार है, उसमें दूसरा देश कुछ भी नहीं कर सकता, करेगा तो उसका उसका कंपनसेशन भरना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद अनुसंधान करने का अधिकार, मतलब जो हम लोग रॉकेट को लॉन्च करते हैं, मिसाइल को लॉन्च करते हैं, तो 200 नॉटिकल माइल तक हम लोग कर सकते हैं। तो वो होता है अनन्य आर्थिक क्षेत्र, यानी exclusive economic zone. Exclusive economic zone जो होता है वो 200 नॉटिकल माइल तक होता है, ठीक है। तो आप लोग प्रादेशिक समुद्री सीमा, अविच्छिन्न मंडल या संलग्न क्षेत्र, अनन्य आर्थिक क्षेत्र को अच्छी तरह से समझें। आई होप अच्छी तरह से समझे, इससे अच्छा से आप कोई कोई नहीं समझा सकता है, ठीक है। तो समझ में आ रहा है तो करना क्या है, लाइक ठोकना है भाई, लाइक करो, लाइक करो, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा नदी खंभात की खाड़ी में अपना मुहाना बनाती है? तो नर्मदा नदी और ताप्ती नदी, मैं दिखाता हूं आपका, ये जो है खंभात की खाड़ी यहाँ पे है। तो नर्मदा नदी और तापी नदी जो है वो कहाँ अपन बनाती है, कहाँ बनाती है आपको, ये जो है वो खंभात की खाड़ी में इसका मुहाने बनाती है, ठीक है। खंभात की खाड़ी का नाम क्यों पड़ा पता है? गुजरात में एक कस्बा है, ठीक है, यहाँ पे आपका एक कस्बा बसता है जिसका नाम है आपका खंभात, तो उसी कस्बे के नाम से इसका नाम खंभात की खाड़ी पड़ा है। और यहाँ पे आपका कच्छ की खाड़ी है, कच्छ की खाड़ी के नाम क्यों पड़ा है पता है? यहाँ पे कच्छ जिला के कारण, कच्छ जिला के कारण इसका नाम पड़ा कच्छ की खाड़ी। क्या पड़ा? कच्छ की खाड़ी। ये खाड़ी खाड़ी बड़ी सुन रहे हैं आप लोग, खाड़ी पता है क्या होता है? तीन ओर से भूभाग से घिरा हुआ क्षेत्र को खाड़ी कहते हैं। क्या कहते हैं? तीन ओर से घिरा हुआ क्षेत्र को, तीन ओर से भूभाग से घिरा हुआ क्षेत्र को, भूभाग मतलब लैंड से घिरा हुआ क्षेत्र को खाड़ी कहते हैं। तो आपको चीजें बिल्कुल समझ में आ रही है। नर्मदा नदी और तापी नदी ये जो है वो खंभात की खाड़ी में अपना मुहाना बनाती है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन कि मन्नार की खाड़ी किस राज्य पे स्थित है?
तो मन्नार की खाड़ी कहाँ है? तमिलनाडु में। आपको इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र में आपको मन्नार की खाड़ी है जो कि तमिलनाडु में स्थित है। फिर पाक स्ट्रेट किसके किसके मध्य स्थित है? यह प्रश्न मैं पहले भी आपको करा चुका हूं। पाक स्ट्रेट जो है वो भारत और श्रीलंका के बीच, बीच आपका अवस्थित है। यहाँ पे आपको पाक स्ट्रेट है, दिख रहा है ना। तो पाक स्ट्रेट जो होता है वो आपको तमिलनाडु और श्रीलंका, ठीक है, तमिलनाडु और श्रीलंका, भारत और श्रीलंका को अलग करता है या जोड़ता है, ठीक है। ये बातें बिल्कुल आपको पाक स्ट्रेट के बारे में था। मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछता हूं, मैं आपको पहले लेक्चर में बता चुका हूं, आपको बताना है मैकमोहन लाइन के बारे में, ये किसको किसको जोड़ता है। तीन question, McMahon line, Radcliffe line और डूरंड लाइन, ये किसको से जोड़ता है, किसको से अलग करता है, वो आपको कमेंट में इसका आंसर करना है, ठीक है। मैं इतना एफर्ट कर रहा हूं तो आपका भी फर्ज बनता है थोड़ा सा मेरे लिए, थोड़ा सा मेरे लिए कुछ कीजिए, ठीक है। तो ये आपको मैं थैंक यू के तुल्य में थैंक यू बोलने के लिए बस आपको एक चीज़ वहाँ पे तीन क्वेश्चन का answer, McMahon line, Radcliffe line और डूरंड लाइन, ये किसको से जोड़ता है, किसको अलग करता है, इसको कमेंट में आप लोग को देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मिनिकाय और मालदीव को कितने डिग्री चैनल जोड़ता है? तो एट डिग्री चैनल, ये आपका एट डिग्री चैनल क्या पता है, ये आठ डिग्री अक्षांशीय रेखा है। आठ डिग्री अक्षांशीय रेखा को ही आठ डिग्री चैनल बोल दिए, नाम दे दिए, ठीक है। तो वो मिनिकाय और मालदीव को एट डिग्री चैनल जोड़ता है या अलग करता है, ठीक है। ये जो है वो मिनिकोय है और ये जो है मालदीव है, यहीं पे आपका एट डिग्री चैनल है। मैं बहुत खोज रहा था, मैं फोटो बहुत खोजने की कोशिश किया, लेकिन एट डिग्री का कोई फोटो आया नहीं। तो ये जो मालदीव है और मिनिकोय है वो आठ डिग्री चैनल इसको अलग करता है या जोड़ता है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है कि मिनिकॉय और लक्षद्वीप को कितने डिग्री चैनल अलग करता है या जोड़ता है? तो नौ डिग्री चैनल वो मिनिकॉय और लक्षद्वीप को, मिनिकॉय और लक्षद्वीप, ठीक है। यहाँ पे आपका मिनिकॉय दिखाई दे रहा है और ये आपका नाइन डिग्री चैनल, ये आपका लक्षद्वीप की राजधानी कावरती है। तो ये जो है नाइन डिग्री चैनल जो है वो मिनिकॉय और लक्षद्वीप को जोड़ती है या अलग करती है। तो ये सारे प्रश्न आपके किसके थे? समुद्री सीमा और आपका तटरेखा, ठीक है, समुद्री सीमा और आपका तटरेखा से संबंधित थे। आई होप भारत के द्वीप और भारत की समुद्री सीमा, ये सारे प्रश्न आप लोग को थे। आई होप आप लोग को मजा आया होगा। तो मजा आया हो या चीज़ें याद हो गई हैं तो आपको लाइक करना है, लोगों में शेयर करना है, करना है ना, करोगे ना? ये सारे प्रश्न आपके अपकमिंग एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। तो मैं इसी तरीके से Geography का और सारे लेक्चर लेके आऊँगा। आई होप मैं अगले लेक्चर में आपको आ, मैं लेके आ जाऊँ चट्टान के बारे में, ठीक है। तो बस आप लोग का रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा देन मैं आगे कंटिन्यू करूंगा, अगर रिस्पॉन्स खराब मिलेगा तो मैं रोक दूंगा, ठीक है। तो इट्स अप टू यू, ठीक है। आप जितना इसे शेयर कर सकते हो करो, जितना देखना देखो, लाइक करो बस। और वीडियो क्लास तक बने रहने के लिए बहुत बहुत आभार। बहुत जल्द मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में। जय हिंद।